किसान भाइयों नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गेहूँ की बुआई के समय कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए, एन पी के बारह बत्तीस सोलह या फिर डी ए पी अठारह छियालीस जीरो या फिर M O P muriate of potash साठ परसेंट वाला। तो दोस्तों, इन सभी खाद में से कौन से खाद का प्रयोग आपको गेहूँ की बुआई के समय खाली खेत में करना चाहिए, तो दोस्तों इस वीडियो में आपको इसी के बारे में जानकारी मिलेगी। दोस्तों अगर आप गेहूं की बुआई करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें, यह आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। दोस्तों वीडियो पूरा देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक किसान साथियों तक शेयर भी करें। दोस्तों हम वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाई लोगों को यह पता नहीं होता है कि गेहूं की बुआई के समय कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों मार्केट में अनेक प्रकार के खाद अवेलेबल हैं, जिनमें से प्रमुख खाद एन पी के बारह बत्तीस सोलह और डी ए पी अठारह छियालीस zero, muriate of potash, single super phosphate, zinc sulphate एवं अनेक प्रकार के खाद उपलब्ध होते हैं। दोस्तों अगर हम गेहूं में एन पी के बारह बत्तीस सोलह की बात करते हैं तो इसमें नाइट्रोजन बारह परसेंट, फॉस्फोरस बत्तीस परसेंट और पोटास सोलह परसेंट होता है। दोस्तों एक बात आपको ज़रूरी बता देता हूँ, गेहूं की फसल में nitrogen, phosphorus, potash, sulphur, zinc इन पांच खाद की सबसे ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है। दोस्तों गेहूं एक दाना वर्गीय फसलें हैं और खाद्यान्न के रूप में इसका सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। इसलिए दोस्तों इसको प्रमुख पांच चीज़ों की आवश्यकता होती है। अगर आप ये पांच चीज़ें इसको उपस्थित करा देते हो या इसमें डाल देते हो तो आपको ज़्यादा पैदावार देने से रोक कोई भी नहीं सकता है। दोस्तों अगर एन पी के बारह बत्तीस सोलह की बात करते हैं तो इसमें नाइट्रोजन बारह परसेंट, फॉस्फोरस बत्तीस परसेंट और पोटास सोलह परसेंट पाई जाती है। अगर इसके अलावा दोस्तों DAP की बात करते हैं तो DAP के अंदर अठारह से जीरो जीरो होता है, जिनमें नाइट्रोजन अठारह परसेंट, छियालीस परसेंट फॉस्फोरस और इसके अंदर पोटास मौजूद नहीं होता है। दोस्तों अगर आप बुआई के समय DAP का प्रयोग कर रहे हो तो आपको इसमें पोटास पच्चीस नहीं होता है, तो इसके अलग में आपको म्यूरेट ऑफ पोटास मतलब MOP का कट्टा इसके साथ में मिलाकर डालना चाहिए। तो दोस्तों इसको आपको पौधे में अलग से पोटास मिल जाएगा, इसके साथ में दोनों को मिक्स कर में आपको डालना रहेगा। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं दोनों में से बेस्ट कौन सा है। तो दोस्तों दोनों में से बेस्ट की बात करें तो एन पी के बारह बत्तीस सोलह बेस्ट है, क्योंकि दोस्तों इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास तीनों की मात्रा उपस्थित है। जबकि अगर आप DAP का यूज करते हो तो आपको इसमें म्यूरेट ऑफ पोटास मतलब MOP अलग से मिलाना पड़ता है। अगर दो, दोनों के खर्चे की बात करते हैं तो DAP आपको महंगा पड़ता है और एन पी के सस्ता पड़ता है। तो आपको सस्ते वाले एन पी के बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग करना है ताकि आपको तीनों मात्रा अच्छी तरह से उपस्थित और आपकी फसल में डल जाए तो आपको अच्छा रिजल्ट मिल सकता है।
दोस्तों, इन खादों को आपको जब आप अपनी गेहूँ की बुआई के समय जब क्यारियाँ बना देते हैं, पानी चलाने के पहले इन खान को, खाद को अपनी फ़सल में डालने के बाद आपको अपनी गेहूँ की फ़सल में पानी लगाना होता है। और दोस्तों, उसके बाद में जब फ़सल आपकी दो से तीन दिन की अवस्था में, दो से तीन पानी की अवस्था में हो जाते हैं और जब आप उसमें यूरिया डालते हो तब आपको अपनी फ़सल में Zink sulphate डालना आवश्यक होता है। दोस्तों, अगर आप एन पी के बारह बत्तीस सोलह डाल रहे हो तो भी आपको जिंक Zink sulphate देना पड़ेगा। अगर आप DAP अठारह छियालीस जीरो डाल रहे हो तो भी आपको Zink sulphate देना पड़ेगा। दोस्तों, Zink sulphate आपको अलग से देना पड़ेगा। अगर आप मार्केट में जाते हो तो पाँच के जी और दस के जी के बैग मिल जाते हैं। तो दोस्तों, उन बैगों को लाकर आप अपनी फसल में डालना है। Zink sulphate का आप खाली खेत में पानी के आगे आगे भी आप इसका उपयोग कर सकते हो, या आप यूरिया के साथ में मिलाकर डाल सकते हो, या फिर आप इसका स्प्रे करके भी आप अपनी फसल में दे सकते हो। दोस्तों, आप तीनों तरीके में से किसी भी तरीका अपनाकर अपनी फसल में Zink sulphate अवश्य डाल दें। हम दोस्तों सल्फर का प्रयोग भी ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों सल्फर चौथे नंबर के पोषक तत्वों के अंतर्गत माना गया है। तो दोस्तों, आप अपनी फसल में अगर सल्फर का प्रयोग करते हो तो इससे भी आपको और अधिक पैदावार देखने को मिलती है। तो दोस्तों, यह थी आज की जानकारी जो कि आपको मैंने प्रमुख चार खाद के बारे में बताया और चार खाद आपको किस प्रकार डालना है सभी जानकारी आपको इस वीडियो में दी है। दोस्तों, अगर कोई आपको सुझाव रहा है तो आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं, आपकी जानकारी दी जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं बहुत जल्द नई वीडियो में। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।